आज हम कक्षा छः की आ, कक्षा में पाठ एक वे चिड़िया जो हिंदी रीडर की बुक से अध्ययन करेंगे। वे चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जूंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वे छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वे चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े बन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वे छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वे चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वे छोटी गबरीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। ये कविता हमारे केदारनाथ अग्रवाल जी द्वारा रचित है। इस कविता का अर्थ मैं आपको बता देती हूँ। वे चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से, रुचि का अर्थ होता है इच्छा से, रस से खा लेती है, वे छोटी संतोषी, संतोषी होता है अपने आप में संतोष करना, चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। यहाँ कवि कह रहे हैं कि वे छोटी चिड़िया, कवि कहता है कि वे चिड़िया जिसके पंख नीले हैं, वे अपनी चोंच से जूंडी यानी कि ज्वार के दूध से भरे दाने रुचि से खाती है, उसे इन दूधयुक्त दानों का स्वाद बहुत पसंद है। वे चिड़िया छोटी और संतोष करने वाली है, उसे अनाज के दाने अत्यंत प्रिय है, यानी कि अनाज से उन्हें उसे अत्यंत प्रेम है। चलिए नेक्स्ट पैरा देखते हैं। वे चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े बन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वे छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। कंठ का अर्थ होता है गला, खातिर का अर्थ होता है किसी के लिए, रस उड़ेल कर, रस उड़ेल कर का अर्थ होता है हमारा बहुत मीठी आवाज़ में गाना, विजन का अर्थ होता है एकांत। वे छोटी चिड़िया कंठ खोलकर, यहाँ कवि कहता है कि वे चिड़िया मुक्त कंठ से बहुत ही मधुर स्वर में गाती है, जिससे जंगल में रहने वाले लोगों को खुशी मिलती है। वे छोटी सी बोली चिड़िया है जिसके नीले पंख अत्यंत सुंदर हैं। वे आसमान में मधुर गीत गाते हुए स्वतंत्र रूप से उड़ती है, उसे एकांत से प्यार है, अर्थात उसे स्वतंत्रता से बहुत लगाव है। वे चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वे छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। चढ़ी नदी का अर्थ है वह नदी जिसमें किनारों तक लबालब पानी भरा हो। टटोलकर, टटोलकर का अर्थ है खोज कर, यानी कि दिल टटोलना, क्षमता का अनुमान लगाना।
यहाँ कवि कहता है कि चिड़िया अपनी चोंच से उस नदी का पानी लाती है जिसमें जल किनारों तक लबालब भरा है। उस अतः जल राशि से जल का मोती ले जाती है, अर्थात जल मोती जैसा अमूल्य है क्योंकि उससे चिड़िया अपनी प्यास बुझाती है। चिड़िया नदी में अतः जल राशि का अनुमान भी लगाती है। वे छोटी तथा गर्व करने वाली चिड़िया है क्योंकि उसके नीले पंख अत्यंत सुंदर हैं। चिड़िया को नदी से बहुत प्यार है, अर्थात वे न, बहती नदी का पानी स्वतंत्रता पूर्वक पीना चाहती है। चलिए इसी के साथ हम अब कठिन शब्द अर्थ पर भी थोड़ा सा अध्ययन कर लेते हैं। चलिए हमारा फ़र्स्ट वर्ड है रुचि। रुचि का अर्थ होता है इच्छा, पसंद। सेकंड वर्ड है हमारा संतोषी। संतोषी का अर्थ है संतोष रखने वाली। थर्ड है कंठ। कंठ का अर्थ है गला। फोर्थ है खातिर। खातिर का अर्थ है के लिए हेतु। नेक्स्ट वर्ड है हमारा रस उड़ेल कर गाना, यानी कि बहुत मीठी आवाज़ में गाना। नेक्स्ट है विजन। विजन का अर्थ है हमारा एकांत। देन नेक्स्ट चढ़ी नदी। चढ़ी नदी का अर्थ है वह नदी जिसमें किनारों तक लबालब पानी भरा हो। टटोल कर, यानी कि अर्थ है हमारा खोज कर। दिल टटोलना, क्षमता का अनुमान लगाना, गर्व से युक्त, गर्व करने वाली। चलिए अब आप मेरे साथ पढ़िए। पुनः रुचि, इच्छा, पसंद, संतोषी, संतोष रखने वाली, कंठ, गला, खातिर के लिए हेतु, रस उड़ेल कर गाना, बहुत मीठी आवाज़ में गाना, विजन, एकांत, चढ़ी नदी, वह नदी जिसमें किनारों तक लबालब पानी भरा हो। टटोल कर, खोज कर, दिल टटोलना, क्षमता का अनुमान लगाना या गर्व से युक्त या गर्व करने वाली। ये पढ़ूँगी मैं। आपको अब हम पाठ के बारे में बता देते हैं। कविता ने बत, कवि ने बताया है कि उसके स्वभाव में नीले पंखों वाली एक छोटी चिड़िया है। वे संतोषी है, अन्न से बहुत प्यार करती है। वे अपने पंख के साथ कंठ खोलकर पुराने घने वन में बेरोक गाती है, मुँह बोली है, एकांत में भी उमंग से रहती है। वे उफनती नदी के विषय में जानकर भी जल का, जल की मोती सी बूंदों को चोंच में भर लाती है। उसे स्वयं पर गर्व है, वह साहसी है, उसे नदी से लगाव है। कवि ने अपने भीतर की कल्पित चिड़िया के माध्यम से मनुष्य के महत्वपूर्ण गुणों को उजागर किया है। चलिए अब हम इसके साथ इसके प्रश्न अभ्यास देख लेते हैं। कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है, उस चित्र को कागज़ पर बनाओ। आपको यहाँ पर कविता पढ़कर जो भी आपके मन में चिड़िया के लिए जैसा भी आपका चित्र आता है, वो आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक देना हो तो क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखिए। यहाँ आपको इस कविता को पढ़कर जो भी आपके मन में कविता कविता के लिए शीर्षक आता है अन्य, वो हम दे सकते हैं। यहाँ हमारा शीर्षक कविता का कवि ने दिया है वे छोटी चिड़िया, लेकिन हम इसको दूसरा शीर्षक भी दे सकते हैं, नन्ही चिड़िया, सुंदर चिड़िया, चिड़िया रानी, बड़ी सयानी, ये सब इसके शीर्षक हो सकते हैं। ना हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। यहाँ पर हमें बताना है कि हमने जब ये कविता पढ़ी थी तो हमें पता चला था कि हमें चिड़िया को किस किस चीज़ से प्यार है। तो हमने पढ़ा था कि चिड़िया को दूध भरे अनाज के दानों, नदी और जंगल से बहुत प्यार है। उसे जंगल में मधुर स्वर में गाने तथा बहती नदी का जल पीने से भी प्यार है। तो यहाँ हम यहाँ इनके प्रश्न के उत्तर लिख सकते हैं। के लिए अब आपके लिए थोड़ा सा गृह कार्य है। वे चिड़िया जो कविता लिखनी है आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में, कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को अपनी उत्तर पुस्तिका पर बनाइए। आपको अपनी उत्तर पुस्तिका पर चिड़िया का चित्र बनाना है। Thank you, have a nice day.